Hello friends, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे एक बहुत ही important question, Richard Steele as an essayist. जी हाँ दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, चूँकि पिछली बार मैंने देखा नहीं आया है तो इस बार आने के चांस बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं एक बात और बता दूं कि जितने essayist हैं, जैसे मेनली जो आते हैं पेपर में, जैसे पांच हैं, जैसे फ्रांसिस बेकन है और Richard Steele, एडिशन है, जोसेफ एडिशन, या फिर जे बी प्रिस्टले हैं, तो इनको मैं सोच रहा हूँ करा दूँ। उसके बाद आर्म्स एंड द मैन और जो बचे हुए लेसन हैं, तीसरी यूनिट बची हुई है, तीन एसे प्रोज के हैं, तो उनको मैं समाप्त कर दूंगा। उसके बाद हमारा जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं, सब कुछ पूरा हो जाएगा। अभी आपके पास बहुत टाइम है, लेकिन जितना मैं पढ़ाता हूँ उतना आप तैयार कीजिए। मेरा क्वेश्चन लिखाने का मतलब ये है कि अगर आप नहीं लिख पाते हैं तो कम से कम यहीं से नोट कर लीजिए। अगर मेरे पास पीडीएफ भेजने की सुविधा होती तो मैं शायद इस पर क्वेश्चन पर ये जो वीडियो बना रहा हूँ ना बनाता, आपको डायरेक्ट पीडीएफ के रूप में उपलब्ध करा देता। बट क्या है कि अभी मैं उतना नया हूँ, या आप कह सकते हैं अभी उतना जानकारी नहीं यूट्यूब के बारे में, तो इसलिए मैं थोड़ा इसको वीडियो के ज़रिए आपको थोड़ा सा समझा भी देता हूँ और आपको क्वेश्चन भी मिल जाता है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो लिख भी सकते हैं आराम से। ओके, तो चलिए Richard Steele as an essayist पढ़ते हैं। तो सबसे पहली हेडिंग इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में आपको थोड़ा सा इनके बारे में डिस्कस करना होता है। जैसे Richard Steele was one of the greatest writers of eighteen century. अब देखिए, इसमें हिंदी बताने की ज़रूरत नहीं, जहाँ पर हिंदी बताने की ज़रूरत होगी वहाँ मैं बता दूंगा। अब यहाँ कि वो एटीन सेंचुरी के महानतम लेखक थे, ये सब क्या है, ये सब आप खुद जान सकते हैं, आप बीए कर रहे हैं सेकेंड ईयर में। He was known as periodical essayist. The writers of this period did not contribute their essays to the particular book. और अगर आपको नहीं आता हिंदी तो आप गूगल है आपके पास, मोबाइल है, डिक्शनरी है, आप कहीं भी सर्च कर सकते हैं। हाँ, जो मेन होगा, जो आपको मैं जानूंगा कि ये समझाने लायक हूँ, मैं ज़रूर समझाऊंगा। They did not compile their essays into book form. His essays came out from time to time from the periodicals and journals. He founded Tatler in 1709 and the Spectator Club in 1711. He also contributed to the other magazines like the Guardian. तो ये एटीन सेंचुरी के महान लेखक थे और उनको पीरियोडिकल essayist के रूप में जाना जाता था। और पीरियोडिकल essayist जो होते थे ये अपने बुकों को, यानी कि जो आ, अपना योगदान है, अपने एस्से को किसी पार्टिकुलर बुक में नहीं देते थे। वही कहा है, they did not compile their essays into book form. Okay, और मतलब इनके जैसे मासिक तौर पर आते थे, जैसे पत्रिकाएं नहीं होती हैं मासिक, मंथली या साप्ताहिक, ऐसे इनके जो हिस्से आते थे, सप्ताह में, वीकली, मंथली ऐसे आते थे। किसी पार्टिकुलर बुक में नहीं देते कि एकदम पार्टिकुलर कोई बुक है उनमें इनके सारे हिस्से मिल जाएंगे, ऐसा नहीं था।
He founded Tatler in 1709। इन्होंने टेटलर की स्थापना की, हम कहें लिखा 1709, और स्पेक्टेटर क्लब को इन्होंने 1711 में लिखा। He also contributed to the other magazines like, अगर एक मैगजीन है, मैगजीन आप जानते हैं जो साप्ताहिक या मंथली होती हैं, और द, उसका नाम था द गार्जियन, तो उन, उसमें भी इन्होंने योगदान दिया। ओके, तो पहली हेडिंग समाप्त, दूसरी heading an essayist of transition. अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझने वाली, अ, बात है जो मैं आपको समझाऊंगा। तो ट्रांजिशन मीन्स आप कह सकते हैं एक प्रकार से क्रांति काल। आप जानते हैं जब क्रांति होती है तो उसमें कुछ लोग प्रतिनिधित्व करते हैं, क्रांतिकारी विद्रोह होता है। ओके, समझ रहे हैं ना, यही, यही चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। तो एक क्रांतिकारी के रूप में हम कह सकते हैं इनका क्या योगदान है, यही थोड़ा सा है यहाँ पर। The essays of Richard Steele reveal the fact that they are rich expressions of genius. Okay, he represented the transition from the Restoration age to the Augustan age. इन्होंने रिप्रेजेंटेड मीन्स ही रिप्रेजेंटेड, इन्होंने रिप्रेजेंट किया, प्रतिनिधित्व किया ट्रांजिशन यानी क्रांतिकाल का। अब कहाँ से लेकर कहाँ तक, रेस्टोरेशन एज से लेकर अगस्टन एज तक, मतलब इन्होंने क्रांति का प्रतिनिधित्व किया। अब किसके विरुद्ध क्रांति हुई? He revolted against the Latinist, Latinist यानी लैटिन के विरुद्ध। Learned prose of Milton and Robert Browning, और इन्होंने रॉबर्ट ब्राउनी और मिल्टन के प्रोज को सीखा। He contributed to make prose simple and commonplace. इन्होंने, अ, बहुत ही योगदान दिया कि प्रोज सिंपल हो जाए, कॉमन प्लेस हो जाए। The periodical essayist brought the essays from the schools, colleges, libraries, clubs and coffee houses. अब जो पीरियोडिकल essayist होते थे तो इनके एस्से कहाँ से रिलेटेड होते, कहाँ से अपने एस्से को लिखते थे? जैसे किसी चीज़ पर तो लिखते हैं, जैसे एस्से लिखा किसी ने प्रकृति पर लिखा, किसी ने किसी चीज़ पर, तो इनके एस्से अधिकतर कॉलेज से होते थे, school, library, clubs, coffee houses, यही सब। ओके, तीसरी हेडिंग आपको डालनी सब्जेक्ट मैटर्स। ये जो एस्से लिखते थे कहाँ से लिखते थे ये तो मैंने बता दिया, लेकिन इनके, अ, सब्जेक्ट, इनके एस्से का सब्जेक्ट मैटर क्या है? सब्जेक्ट मैटर मीन्स विषय वस्तु, मेन थीम क्या है, एक प्रकार से आप कह सकते हैं थीम क्या, उसमें आनंद है, इंटरटेनमेंट है, ये सारी चीज़ें हैं, सैडनेस है, ये कहने मतलब ये। Okay, Richard Steele brought account of gallantry यानी बहादुरी को दिखाते हैं। जब आप इनके इससे पढ़ेंगे तो उसमें आपको बहादुरी, वीरता का परिचय मिलेगा, प्लीजर आनंद मिलेगा, entertainment, learning, polity, foreign and domestic news, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। और ये बताते हैं कि जो लाइफ का मेन ऑर्नामेंट है वो क्या है, truth, honour, innocence and virtue. He recommended truth, honour, innocence and virtue as the chief ornament of his life. Okay, अब जो तीसरी हेडिंग, ये जो अगली हेडिंग है नेक्स्ट, तीसरी है या चौथी जो भी है आप देख लीजिएगा, तो ये इंपॉर्टेंट हेडिंग है और बहुत आसान हेडिंग है, बहुत आसान है और बहुत इंपॉर्टेंट। अब इंपॉर्टेंट इसलिए मैं इसको बता रहा हूँ क्योंकि हो सकता है सिर्फ आपको यही हेडिंग पूछ ले शॉर्ट में, दो नंबर में, दो नंबर में पूछ सकता है आपको, तीन चार नंबर में जो भी पूछ सकता है कि write a note on the Richard Steele as an periodical essayist. Periodical essayist के रूप में इन पर एक निबंध लिखो, एक नोट लिखो, ऐसा आपको पूछ सकता है शॉर्ट में। तो as a periodical essayist his main purpose was to bring out the picture, real picture of the society. यानी ये सोसाइटी के रियल पिक्चर को सामने लाना चाहते थे कि वास्तव में सोसाइटी को कैसा होना चाहिए और है कैसी। In the Spectator Club, Spectator Club मैंने आपको पढ़ाया, अगर आपने वो पढ़ा नहीं तो पढ़ लीजिए क्योंकि बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा एस्से है और आपको बहुत मज़ा आने वाला है वहाँ पर। तो in the Spectator Club he describes six characters, every character represents different class of different society. Sir Roger de Coverley was the first character who comes out from an aristocratic family. इन्होंने स्पेक्टेटर क्लब में छह कैरेक्टर को डिस्क्राइब किया है। In the Spectator Club he describe six character, every character represents different class of different society. प्रत्येक जो कैरेक्टर है वो रिप्रेजेंट करता है अलग अलग सोसाइटी का। सबसे पहला कैरेक्टर है Sir Roger de Coverley was the first character who comes out from an aristocratic family. ये कुलीन वर्ग से आते हैं, मैंने आपको पढ़ाया, अगर आपने पढ़ा तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं तो पढ़ लीजिए। टेम्पलर वॉज सेकेंड, मतलब टेम्पलर जो था ये सेकेंड कैरेक्टर था। तो the Templar was a member of Inner Temple, ये इनर टेम्पल का सदस्य था। He wanted to study of literature, literature को पढ़ना चाहता था। इसकी दिलचस्पी किसमें थी? His main concern was in literature. इसकी जो मेन दिलचस्पी, कंसर्न मीन्स दिलचस्पी थी, वो लिटरेचर में थी। लेकिन इसके पिताजी ने उसको कहाँ भेज दिया? स्टडी ऑफ लॉ, यानी लॉ की पढ़ाई करो। इसके पिताजी ने इसको लॉ की पढ़ाई करने के लिए भेज दिया। दस B C the essays of Steele basically deal with practical and moral qualities. तो इनके जो एस्से हैं वो किस पर आधारित होते हैं? प्रैक्टिकल पर और मोरल क्वालिटीज़ पर, ओके, नैतिक मूल्यों पर। तो इस प्रकार एज ए पीरियोडिकल essayist आपको लिखना है। अब देखिए इसमें आपको मेन इतना लिखना है, as a periodical essayist his main purpose was to bring out the real picture of the society. इतना आपने लिख दिया। अब आसान कैसे इसलिए है क्योंकि अब इसमें आपको स्पेक्टेटर क्लब का थोड़ा सा आपको दो कैरेक्टर दिखा देना है। स्पेक्टेटर क्लब अगर आपने इससे पढ़ा तो उसके आगे आपको यही जोड़ देना, बाकी एज अ पीरियोडिकल essayist हो गया।
अब जो तीसरी या फिर हम कहें नेक्स्ट हेडिंग है एज द रिफॉर्मर, एक सुधारक के रूप में, समाज सुधारक कह सकते हैं। तो as a reformer he wanted to bring out the reform in the morals and manners of society, यानी कि जो समाज के मैनर्स हैं, तौर तरीके हैं, नैतिकता है, उसमें सुधार लाना चाहते थे। He wanted to show the real picture of the society before the people, लोगों के सामने समाज का वास्तविक पिक्चर रखना चाहते थे कि वास्तव में समाज कैसा है और कैसा होना चाहिए। Steele points out the weakness, ये समाज की या हम कहें कि लोगों की कमजोरियों का, आ, ये उनकी कमजोरियों को दिखाते हैं। एंड एडवाइसेस, और सलाह भी देते हैं, to be useful to the society through wisdom and curiosity, की अपने समाज की सहायता करो विजडम और क्यूरियोसिटी के साथ, बड़ी उत्सुकता के साथ और बुद्धिमत्ता के साथ, मतलब हम उनके प्रति यूजफुल रहें, उपयोगी रहें, उनकी समाज की सेवा करें। ओके, अब प्रोज स्टाइल, प्रोज स्टाइल वैसे ही इंपॉर्टेंट है जैसे मैंने आपको एज अ पीरियोडिकल essayist बताया। प्रोज स्टाइल आपसे हो सकता है दो नंबर में पूछ ले सिर्फ प्रोज स्टाइल की, write prose style of Richard Steele. तो प्रोज स्टाइल इनकी लिखनी, थोड़ा सा आपको लिख देना इसमें, Richard Steele is one of the pioneer of the literary genre known as periodical essayist. अब देखिए पायनियर यहाँ पर एक वर्ड आया है, तो पायनियर मीन्स होता है अगुआ। अगुआ मतलब अगुआ जानते हैं जैसे किसी चीज़ में अग्रणी होना, आप क्रांति करते हैं तो उसमें आप अगुआ है, नेतृत्व करता है। ओके, तो Richard Steele is one of the pioneer, ये एक प्रकार से अगुआ है of the literary gainer. Literary, देखिए गेन का मतलब क्या होता है, प्राप्त करना, और गेनर का मतलब प्राप्त करने वाला, यानी कि ये लिटरेरी साहित्यिक लाभ को प्राप्त करने वालों में सबसे अगुआ है, जो साहित्य से लाभ प्राप्त करते हैं। नोन एज पीरियोडिकल essayist, और इनको पीरियोडिकल essayist के रूप में जाना जाता है। Humour is the most important quality of his prose style. देखिए आ गया। अब इसको देखिए, मैंने आपको स्पेक्टेटर क्लब पढ़ाया, अगर आपने सही से पढ़ा, छः कैरेक्टर पढ़े तो आपको बहुत मज़ा आया होगा। तो वहाँ से एक कॉन्सेप्ट ये निकल कर आता है कि जो इनकी स्टाइल है उसमें इन्होंने ह्यूमर का काफ़ी यूज़ किया। ह्यूमर मीन्स हंसी मजाक। वही कह रहा है humour is the most important quality of his prose style. He satires upon the social evils. मैंने आपको पहले बताया कि इन्होंने सामाजिक जो बुराइयां हैं उन पर इन्होंने सटायर किया, यानी आलोचना की। Egoism, extravagant and passion. His style has special charge of his own. His prose style is very simple, lucid. His, he used phrases, maxims that are polished, effective. इन्होंने मुहावरों का, लोकोक्तियों का यूज़ किया है और जो बहुत ज़्यादा पॉलिश्ड यानी कि सुंदर हैं और इफेक्टिव भी हैं। ओके, अब लास्ट हेडिंग आपको कंक्लूजन लिख देना, इसमें थोड़ा सा आपको लिखना है, अगर आप चाहें तो थोड़ा सा और इसमें लिख सकते हैं, जो भी जोड़ सकते हैं कि ही वॉज ब्रेड, जैसे आप थोड़ा सा उसमें नहीं लिखते हैं इंट्रोडक्शन में, वैसे ही थोड़ा सा यहाँ लिख देना है। As a periodical essayist, Richard Steele was a great social reformer.
Richard Steele had philosophic mind, इनका जो दिमाग था थोड़ा दार्शनिक टाइप का था, जैसे दार्शनिक नहीं होते सोचते समझते हैं समाज के बारे में, वैसे था। There are clarities of expressions, और जो इनके एक्सप्रेशंस होते थे उनमें बड़ी स्पष्टता होती थी। There is a gentle humour and kindness in his style, इनके स्टाइल में काइंडनेस यानी दयालुता है और ह्यूमर मैंने आपको बताया। ओके, तो मैंने बहुत तेज़ी से पढ़ा है, इसलिए पढ़ाया है ता, ताकि आपको आपका समय भी ना जाए हो, आप इसको नोट कर लीजिए। ओके, नोट कीजिए और थोड़ा सा समझ लीजिए एक बार। मैंने जहाँ जहाँ इंपॉर्टेंट था वहाँ आपको समझा दिया कि कौन सी हेडिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट में पूछी जा सकती है। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर नोट कर लीजिए। ओके, तो हम एक दो और हैं जो मेन हैं एज एन essayist, उनको कराने के बाद हम लोग आर्म्स एंड द मैन या फिर देखेंगे तो मैं पहले आपको तीनों एस्से पढ़ा दूंगा जो बचे हुए हैं। जो भी देखेंगे कमेंट जैसा आएगा वैसा मैं एक्शन लूँगा। ओके, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।